इसे कहते हैं पावर स्टार पवन सिंग के स्टाइल में दो भी पच्छार देना नहीं समझे आप देसल हमारी इस बात का इशारा है पवन सिंग को मिली उस काम्यापी पर जो उन्हें उनके हाल या रेलीस कॉमेडी सॉम के जरिये मिली है और जिसके मिलने से आक्टर के हिटर्स के मुँँ पर ताले लग चुके है तो जानना चाहेंगे आप कि कौन सा है वो गाना और किस तरह मिली उसे बड़ी काम्यापी चलिए आएए बताते हैं आपको और साथ ही दिखाते हैं आपको ट्रेनिंग स्टार पवन सिंग का किया पोस्ट भी जस गाने के हम बात कर रहे हैं वो है पवन सिंगा इस साल का पहला कॉमेडी सॉंग रिलीस पुदीना ए हसीना जी हाँ ये गाना जब से रिलीस हुआ है तब ही से तहल का मचा रहा है वेड म्यूजिक के ओफिशल यूट्यूब चैनल पर रिलीस हुआ आलबम, व्यूस, लाइक्स और कमेंस के रिकॉर्ड तो बना ही रहा है लेकिन एक और रिकॉर्ड है जो इसने अभी अभी बना डाला है और ये रिकॉर्ड है दूसी बार फिर से ट्रेंडिंग लिस में नमबर वन की पोजीशन हासिल करने का रिकॉर्ड येकिन नहीं तो देखे कुछ स्ट्रेंबिंग स्टार हिट मशीन पवन सिंग का शेय किया पोस्त जिसमों रोडे गाने की शांदार काम्यावी और फार्स को दिल से शुक्रियादा किया है आप सभी को दिल से धन्यवाद फिर से एक बार इस गाने को ट्रेंडिंग नमबर वन पर लाने के रिए बताते की पावस्तार पवन सिंग गाने में कैसे आशिक मजनू बने दिखे है जो आपनी हसीनों से मिलने के लिए सबजी बेचने वाला बन कर जाता है पवन सिंग को धोती गमचे वाला अवताद एक फ्रांस के इतने गुलगुले फूटे कि उन्होंने इस गाने को पहले भी ट्रेंडिंग लिस्ट में नमबर वन के स्थान पर बिठा कर ताच बना दिया था हाला की बीच में रितेश पांडे का गाना जो की लगाता दस दिन से ट्रेंडिंग लिस्ट में बना हुआ है उसने फिरकर नमबर वन का स्थान हतिया लिया था लेकिन रात ही रात में ऐसा खेल पलठा कि फिर से पावन सिंग का गाना रितेश पांडे के गाने को पचारते वे आगे निकल कर नमबर वन तक पहुच गया अब देखते हैं कि सुपरस्टार पवन सिंग इस काम्याबी को देख कितने लोग जश्न मनाते हैं और कितने इसे देख कर जल फुक जाते हैं फिराल आप पोगन सिंग के डाय हाड फ्रान से जाना चाहेंगे कि उन्हें इस गारे को मिली सूपर सिक्सेस के बारे में क्या कहना है शेय कीजिए अपनो अपिनियन नीचे कमें सेक्षन में